C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की विज्ञान की पाठे पुस्तक विज्ञान 1 प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ 10 शिर्षक गती एवं दूरियों का मापन तो आईए अब सुनते हैं पाठ 10 प्रिष्ट पिच्च्यानवे पहली तथा बूझों की कक्षा के सभी बच्चों के बीच ग्रीश्म अफकाश में भ्रमन की ये गए स्थानों के बारे में सामान ने चर्चा हो रही थी एक बच्चा अपने पैत्रिक गाओं पहले रेल गाड़ी फिर बस और अंत में बैल गाड़ी का उप्योग करके गया था एक विद्यार्थी ने वायो यान से यात्रा की थी एक अन्य विद्यार्थी ने अफकाश के अनेक दिन अपने चाचा जी की नाव में सैर करके मचली पकड़ने में वेतीत किये थे इसके पश्चात अध्यापक ने विद्यार्थियों से समाचार पत्र के उन लेखों को पढ़ने के लिए कहा जिन में उन छोटे पहियों वाले वाहनों के बारे में वररन है जो मंगल ग्रह की धर्ती पर चले थे और प्रयोग भी किये इन वाहनों को मंगल तक ले जाने का कार्य अंतरिक शियान द्वारा किया गया था इसी बीच पहली प्राचीन भारत के बारे में कहानिया पढ़ती रही तथा अब वह यह जानना चाहती है कि प्राचीन काल में लोग एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा कैसे करते थे दस पॉइंट एक यातायात की कहानी प्राचीन काल में लोगों के पास यातायात के कोई साधन नहीं थे वे पैदल चलते थे तथा अपना सामान अपनी पीट पर लाद कर ले जाते थे बाद में मानव यातायात के लिए पशों का उप्योग करने लगा प्राचीन काल में जलमारगों में आने जाने के लिए नावों का उप्योग किया जाता था आरंभ में लकडी के लठों से जिन में खोकली गुहिका बनाई जा सके नावें बनाई जाती थी इसके पश्चात लोगों ने लकडी के विभिन टुकडों को आपस में जोड़ कर नाव की आकरिती बनाना सीख लिया। ये नावें जल में रहने वाले जीवों की आकरितियों के सद्रिश थी। अध्याए आठ एवं नौ में मचलियों की धारा रेखिये आकरिती से संबंधित चर्चा को याद कीजिए। ये दूसरे स्थान तक परिवहन के लिए पशवों, नावों तथा जहाजों पर निर्भर करते थे। वाश्प इंजन के आविशकार से परिवहन के नए साधरों का विकास हुआ। वाश्प इंजन से चालिच सवारी गाडियों तथा माल गाडियों के डिब्बूं के लिए रेल की पट्रियों का निर्मान किया गया। चित्र संख्या 10.1 यहां पर परिवहन के कुछ साधन दर्शाए गए हैं जैसे साइकिल, हवाई जहाज, पानी का जहाज, बैल गाड़ी, बस और रेल काड़ी। पिष्ट 96 इसके पश्चात मोटर कार, ट्रक तथा बस जैसे स्वाचालित वहन आए। जल पर परिवहन के साधन के रूप में मोटर से चलने वाली नाव और जहाजों का उप्योग होने लगा। उन्निस्वी शताबदी के प्रारंब के वर्षों में वायूयान का विकास हुआ, जिनमें बाद में सुधार किये गए और इन्हें यात्री तथा सामान ले जाने योग के बनाया गया। विद्धिर रेल गाड़ी, एकल रेल यानी एक पट्री रेल, पाराध्वानिक यानी सुपरसोनिक वायूयान तथा अंतरिक्ष यान बीस्वी शताबदी के कुछ योगदान है। चित्रसंख्या 10.1 में परिवाहन के विभिन साधन दर्शाय गए हैं। इन्हें पराचीनितम से अत्या धुनिक परिवाहन के साधनों के सही क्रम में विवस्थित कीजिए। क्या इनमें परिवाहन का कोई ऐसा पराचीन साधन भी है, जिसे आजकल उप्योग में नहीं लाया जाता है। 10.2 यहाँ डैस्क कितना चौड़ा है। लोग यह कैसे पता लगाते थे कि वे कितनी दूर चले हैं। आप यहाँ कैसे पता लगाएंगे कि आप अपने स्कूल तक की दूरी पैदल चलकर तै कर सकते हैं। अथवा स्कूल पहुँचने के लिए आपको बस अथवा रिक्षे की आवशकता होगी। जब आपको कुछ खरीतना होता है तब क्या आपके लिए बाजार तक पैदल जाना संभव होता है आप इन प्रश्णों के उत्तर कैसे जानेंगे। तरिक्षि यान लेना होगा। कभी-कभी ऐसी वस्तुएं भी होती हैं जिनकी लंबाई अथ्वा चौड़ाई जानने की हमें आविशक्ता होती है। डेस्क के अधिक भाग का उप्योग कर रहा है। अध्यापक के सुझाओ पर उन्होंने डेस्क की लंबाई मापने करनिश्चे किया। डेस्क के ठीक मध में एक चिन बनाया। तथा डेस्क को दो बराबर भागो में बाटने के लिए एक रेखा खींची। ये दोनों ही अपने मित्रों के साथ गिल्ली डंडा खेलने के शौकीन हैं। और बूझो तो सदै भी अपने पास एक गिल्ली और एक डंडा रखता है। चितर संख्या 10.2 में गिल्ली तथा डंडे से डेस्क की लंबाई मापते हुए दर्शाया गया है। यहां चितर संख्या 10.2 में देखिए। उन्होंने गिल्ली और डंडे का उप्योग करके डेस्क की लंबाई मापने का प्रयास कैसे किया है। ऐसा लगता है कि डेस्क की लंबाई, दो डंडों की लंबाई तथा दो गिल्लियों की लंबाई के योग के बराबर है. डेस्क के मध में रेखा खीचने पर दोनों प्रसन्ने दिखाई देते हैं क्योंकि दोनों को आधा-ाधा डेस्क मिल गया है जिसमें डेस्क का आधा भाग लंबाई में एक डंडे और एक गिल्ली की लंबाई के बराबर है कुछ दिनों के बाद खीची गई रेखा मिट जाती है, बूजो का पुराना गिल्ली डंडा खो गया है, अब उसके पास गिल्ली डंडे का नया सेट है अब देखिए वे गिल्ली डंडे के नया सेट का उप्योग करके डेस्क की लंबाई किस प्रकार मापते दिखाई देते हैं, जैसा के चित्र संख्या 10.3 में दर्शाया गया है प्रेश्ट 97 हेलो, अब जब डेस्क की लंबाई गिल्ली डंडे के नया सेट से मापी गई, तब डेस्क की लंबाई ऐसी प्रतित हुई, जैसे यह लगभग दू डंडों तथा एक गिल्ली की लंबाईयों के बराबर हो परन्तु फिर भी डेस्क का कुछ भाग बच जाता है, यह तो एक गिल्ली के लंबाई से कम है, आप क्या करें? आप पहली और बूजो को क्या सुचाव देंगे ताकि वे डेस्क की पूरी लंबाई माप लें, क्या वे लंबाई मापने के लिए क्रिकिट के विकेट तथा गुल्लियों का उप्योग कर सकते हैं, अत्वा आप सोच सकते हैं कि ऐसा करने से वैसे ही समस्या उत्पन्य हो सकती है, वहाँ एक कारे कर सकते हैं, एक छोटी डोरी लें और इस पर दो चिन्हें लगाएं, यह डोरी की एक लंबाई होगी, वे डेस्क की चोड़ाई डोरी क लंबाई के पदो में माप सकते हैं, चित्र संख्या 10.4, वे इस डोरी का उप्योग डोरी की लंबाई से कम दोरियों को मापने में किस प्रकार कर सकते हैं, वे डोरी को मोड़ कर डोरी की लंबाई का आधा, एक चौथाई, तथा आठवाँ भाग कर सकते हैं, अब संभवत पहली तथा बूजो डेस्क की यथार्थ लंबाई इस डोरी की जाहिता से माप सकते हैं। आप यह भी कह सकते हैं कि इन्हें अपने जैमिती बॉक्स के पैमाने को उप्योग करके अपनी समस्या हल करनी चाहिए। हाँ, वास्तों में ऐसा किया जा सकता है। बूजो ने यह पढ़ा है कि जब ऐसे मानक पैमाने नहीं थे तब लोग दूरियां कैसे मापते थे। तथा वह स्वैम भी भिन भिन धंगों से दूरियां मापने का प्रयास कर चुका है। चित्र संक्या 10.4 इस चित्र में डूरी की लंबाई से डेस्क की लंबाई का मापन करते हुए दर्शाया गया है। वह यह जान सके कि इस अल्मारी के दर्वाजे को बनाने के लिए कितनी लकडी की आवशक्ता होगी। किसी किसान को अपने खेत की लंबाई तथा चोड़ाई अथवा उसके क्षित्र फल जानने की इसलिए आवशक्ता होती है ताकि वह यह जान जाए कि वह अपने खेत में कितने बीजबो सकता है तथा उसे अपनी फसलों के लिए कितने जलकी आवशक्ता होगी। यदि आपसे पूछा जाए कि आपकी लंबाई कितनी है, तब आप एक ऐसी सरल रेखा की लंबाई बताएंगे जो आपके सिर्थ से आपके पैर की एडी तक की रेखिये लंबाई के बराबर है. यहा कमरा कितना लंबा है? यहा डैस्क कितना चोड़ा है? दिल्ली लखनों से कितनी दूर है? पृत्वी से चंद्रमा कितनी दूर है? इन सभी प्रश्णों में एक बात समान है. ये सभी दो इस्थानों के बीच की दूरी से समबंधित है. दूस्थान मेज के दो किनारों की तरह पास-पास हो सकते हैं इसके विपरीत दूस्थान जम्मू और कन्या कुमारी की तरह एक दूसरे से बहुत दूर भी हो सकते हैं आईए, अब हम कुछ मापन यहां जानने के लिए करते हैं, कि जब हम दूरियां अथवा लंबाईयां मापते हैं, तो हमें सही रूप में क्या करना आवशक होता है। दस पॉइंट तीन, कुछ मापन, क्रिया कलाप एक, आप इस क्रिया कलाप को समों में एक एक करके कीजिए, अपने पैर की लंबाई को लंबाई का एक मातरक मान कर अपनी कक्षा के कमरे की लंबाई तथा चौड़ाई मापिये। प्रेश्ट अठानवे इन्हें मापते समय यह संभव है कि आपको यह पता चले कि कुछ भाग मापने से बच गया है, तथा यह भाग आपके पैर की लंबाई मापने के लिए किसी डोरी का उप्यों कीजिए। अपने प्रेक्षणों को सारणी 10.1 में लिखिए। सारणी 10.1 कक्षा की लंबाई और चौड़ाई मापना दर्शाया गया है। यहाँ पर एक सारणी दी गई है जिसके तीन कॉलम है, पहले कॉलम में नाम है विद्यार्थी का नाम, दूसरे कॉलम में कक्षा के कमरे की लंबाई लिखी गई है और तीसरे कॉलम में कक्षा के कमरे की चौड़ाई लिखी गई है। क्रिया कलाब दो, समोह में कारी कीजिए, आप में प्रतेक अपने बालिष्ट को मानक मातरक मान कर अपनी कक्षा के कमरे में रखी मेज अथवा डेस्क की चौड़ाई माप सकते हैं। मापन के लिए यहां भी आप यह पाते हैं कि आपको अपनी एक बालिष्ट के बराबर लंबी डोरी तथा इस डोरी की लंबाई के अंश भागों की आविशकता होती है। अपने प्रेक्षरों को सारणी 10.2 में लिखिए। हम देखते हैं कि मापन का अर्थ किसी अज्ग्यात राशी की उसी प्रकार की कुछ ग्यात राशी से तुलना करना है। इस ग्यात निश्चित राशी को मातरक कहते हैं। किसी माप के परिणाम को दो भागों में व्यक्त किया जाता है। एक भाग संख्या है, दूसरा भाग ली गई माप का मातरक होता है। सारणी 10.2 मेज की चौड़ाई मापना। यहां सारणी में दो कॉलम दिये गए हैं। पहली कॉलम में मेज की चौड़ाई किसने मापी ये लिखना है और दूसरे कॉलम में बालिष्टों की संख्या लिखना है। अब सारणी 10.1 तथा 10.2 में अंकित सभी मापों का अध्यान कीजिए। क्या प्रतेक पैर द्वारा मापी गई कमरी की लंबाई के ये सभी माप बराबर हैं। अपनी अपनी बालिष्टों से मापी गई मेज की चौड़ाई की माप बराबर है। शायद ये परिणाम भिन भिन हो सकते हैं क्योंकि आपकी बालिष्ट लंबाई में आपके मित्रों की बालिष्टों से भिन हो सकती है। इसी प्रकार सभी विद्यार्थियों के पैर की लंबाईों में भी कुछ अंतर हो सकता है। इसलिए जब आप अपने बालिष्टों या पैरों की लंबाई को मातरक की भाती उप्योग करके किये गए माप को किनी अन्य व्यक्तियों को बताते हैं, तो वे यह नहीं समझ पाते कि यह लंबाई वास्तों में कितनी है, क्योंकि वास्तविक लंबाई जानने के लिए बालि प्राचीन काल में पैर की लंबाई, अंगुली की चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी इन सभी मापों का मातरक की रूप में सामान्ने उप्योग होता था। प्रुद्ध जयमितिये रचनाओं को देखने से प्रमारित होता है। कोहनी से अंगुली के छोड़ तक की लंबाई जिससे हाथ कहते हैं, लंबाई के मातरक की रूप में प्राचीन मिस्र में उप्योग किया जाता था, जिससे संसार के अन्ने भागों में भी मानिता प्रा प्राचीन भारत में छोटी लंबाई को मापने के लिए अंगुल अथवा मुठी का उप्योग किया जाता था। देख सकते हैं। सुविधा अनुसार शरीर के ऐसे बहुत से भागों का मातरकों के रूप में उप्योग होता रहा है। तथा पी प्रतीक व्यक्ति के शरीर की आमापों में थोड़ी भिन्निता हो सकती है। शायद इसी कारण भी मापने में उल्जने आई होंगी। वर्ष 1790 में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की जिसे मीट्री पद्धती कहते हैं। एक समानता के लिए समस्त संसार के विग्यानिकों ने मापन के मानक मातरकों के एक सेट को स्विकार कर लिया है। आजकल जिस मातरक प्रणाली का उप्योग हो रहा है उसे अंतर राष्ट्रिये मातरक प्रणाली यानि SI मातरक कहते हैं। लंबाई का SI मातरक मीटर है। चित्र 10.6 में मीटर पैमाना दिखाया गया है। इसमें भी आपके जयामिती बॉक्स का 15 सेंटिमीटर पैमाना भी दिखाया गया है। प्रतेक मीटर यानि M को 100 बराबर भागों में विभाजित किया जाता है जिन्हें सेंटिमीटर यानि CM कहते हैं। एक सेंटी मीटर के दस बराबर भाग होते हैं, जेने मिली मीटर यानि एमेम कहते हैं, इस प्रकार एक मीटर बराबर सौ सीम, एक सीम बराबर दस एमेम. लंबी दूरियों के मापन के लिए मीटर एक सुविधा जनक मातरक नहीं है, इसके लिए हम एक बड़े मातरक को परिभाशित करते हैं, इसे किलो मीटर यानि के एम कहते हैं, एक के एम बराबर एक हजार एम यानि मीटर. अब हम अपने सभी मापन क्रिया कलापों को मानक पैमानों का उपयोग करके दोहरा सकते हैं, तथा लंबाईयों को SI मातरकों में माप सकते हैं. ऐसा करने से पहले हमें दूरियां तथा लंबाईयां मापने का सही धंग जानना आवशक है. 10.5. लंबाई की यथार्थ यानि परिशुद माप अपने दैनिक जीवन में हम विवित प्रकार की मापक युक्तियों का उपयोग करते हैं. लंबाई मापने के लिए हम मीटर पैमाने का उपयोग करते हैं. दरजी मापक फीदे का उपयोग करता है. जबकि कपड़े के व्यापारी मीटर छड़ काम मिलाते हैं किसी वस्तू की लंबाई मापने के लिए आपको किसी उप्युक्त युक्ती का चैन करना चाहिए उधारन के लिए किसी व्रिक्ष का घेर अथवा अपने सीने यानि वक्ष की माप के लिए आप मीटर पैमाने का उपयोग नहीं कर सकते ऐसी मापों के लिए मापक फीता अधिक सुविधा जनक होता है चोटी लंबाईयां जैसे आपकी पैंसिल की लंबाई मापने के लिए आप अपने जैमिती बॉक्स के पंधरा सेंटिमीटर पैमाने को काम में ला सकते हैं प्रिष्ट सौ चित्र संक्या दस पॉइंट साथ यहां पर मापी जाने वाली लंबाई के अनुदिश पैमाना रखने की सही तथा गलत विधी को दर्शाया गया है लंबाई मापते समय हमें निम्न लिखित सावधानिया बरतने की आवशक्ता होती है एक, चित्र दस पॉइंट साथ में दिखाए अनुसार पैमाने को वस्तु के संपर्क में इसकी लंबाई के अनुदिश रखिए दो, कुछ पैमानों के सिरे टूटे हो सकते हैं आप इन पैमानों के शुन्यांक स्पष्ट नहीं देख सकेंगे चित्र संख्या 10.8a ऐसे प्रकरणों में पैमानी के शुन्यांक से माप लेने से बचिए आप पैमाने का कोई अन्य पॉणांक जैसे 1.09 cm जैसा की चित्र संख्या 10.8b में दिखाया गया है उसे काम मिल ला सकते हैं तब आपको दूसरे सिरे के पाठ्यांक से इस पूरांक के पाठ्यांक को घटाना चाहिए उदारन के लिए चित्र संख्या 10.8b में एक सिरे का पाठ्यांक 1.09 cm तथा दूसरे सिरे का पाठ्यांक 14.3 cm है आताहा वस्तु की लंबाई 14.3 cm से 1.0 cm बराबर 13.3 cm है चित्र संख्या 10.8 तूटे किनारे वाले पैमाने को रखने की A सही तथा B गलत विधी दर्शाई गई है 3. माप लेने के लिए आँख की सही स्थिती भी महतपून होती है जैसा के चित्र संख्या 10.9 में दर्शाया गया है आपकी आँख जिस बिंदू की माप ली जानी है उसके ठीक सामने होनी चाहिए इस्थिती B आँख की सही स्थिती है ध्यान दीजिए B से देखने पर पाठ्यांख 7.5 cm है इस्थितियां A तथा C से पाठ्यांख भिन्न हो सकते हैं क्रिया कलाब 3 अपने सह पाठ्यी की उँचाई पहले बालिष्टों और फिर मीटर पैमाने का उप्योग करके मापिए इसके लिए अपने सह पाठ्यी को दीवार के साथ पीट रख कर खड़ा होने के लिए कहिए सारणी 10.3 उँचाई का मापन इस सारणी में 3 कॉलम दर्शाए गए हैं पहले कॉलम में उँचाई किसने मापी ये आपको लिखना है दूसरे कॉलम में उँचाई बालिष्ट में और तीसरे कॉलम में उँचाई सेंटी मीटर में लिखनी है उसके सिरसे ठीक उपर दिवार पर एक चिन अंकित कीजिए अब फर्ष से दिवार पर बने इस चिन तक की दूरी पहले अपने बालिष्ट से और फिर मीटर पैमाने से मापिए अन्य सभी विद्यार्थियों से इस लंबाई को इसी प्रकार मापने के लिए कहिए सभी प्रेक्षन सारणी 10.3 में लिखिए विभिन्य विद्यार्थियों के द्वारा प्राप्त परिणामों का ध्यान से अध्यान कीजिए कॉलम 2 में परिणाम एक दूसरे से भिन्य हो सकते हैं क्योंकि विद्यार्थियों के बालिष्टों की लंबाई एक दूसरे से भिन्न हो सकती है अब कॉलम तीन के परिणामों को देखिए जसमें सभी मापे मानक पैमाने द्वारा ली गई है ये परिणाम एक दूसरे के बहुत समीब हो सकते है परंतु क्या ये एक दूसरे के ठीक ठीक बराबर हैं यदि नहीं तो आपके विचार से यहां अंतर क्यूं है आखिर सभी एक ही पैमाने का उप्योग कर रहे हैं भिन भिन बालिष्टों का उप्योग तो नहीं कर रहे यहां अंतर प्रेक्षण लेने में होने वाली छोटी तुरूटियों के कारण हो सकता है मापन की इन तुरूटियों को जानने और वैवहार में लाने के महत्व के बारे में उच्चिक कक्षाओं में सीखेंगे 10.6. किसी वक्र रेखा की लंबाई मापना हम किसी वक्र रेखा की लंबाई सीधे ही मीटर पैमाने का उप्योग करके नहीं माप सकते वक्र रेखा की लंबाई मापने के लिए हम धागे का उप्योग कर सकते हैं क्रिया कलाब 4 वक्र रेखा A, B जैसा की चित्र संक्या 10.10 में दर्शाया गया है इसकी लंबाई मापने के लिए किसी धागे कौपियों कीजिए। धागे के एक सिरे पर गांट बांधिये। इस गांट को बिंदु ए पर रखे। अब धागे को अपनी अंगुली तथा अंगुठे द्वारा तना हुआ रख कर इसके छोटे भाग को रेखा के अनुदिश र पहलाईए। इस प्रक्रिया को दोराते हुए वक्र रेखा के बिंदु बी तक पहुँचिए। धागे का जो भाग बिंदु बी पर है वहां एक चिन अंकित कीजिए। अब इस धागे को मीटर पैमाने के अनुदिश फैलाईए। धागे के आरंभ में बंधी काठ तथा इस पर बने अंतिम चिन्ह के बीच की लंबाई मापिये। यह माप वक्र रेखा AB की लंबाई है। चित्र संख्या 10.10 इस चित्र में धागे की साहता से किसी वक्र रेखा की लंबाई को मापना दर्शाया गया है। हमने देखा कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि हम दूरियों तथा लंबाईयों की यथार्त माप ले रहे हैं, हमें बहुत सी सावधानिया बरतनी पड़ती हैं। मापन के लिए कुछ मानक युक्तियों तथा मापन परिणामों को व्यक्त करने के लिए हमें कुछ मानक मा 10.7. हमारे चारों और गतिशील वस्तुएं. क्रिया कलाब 5. उन वस्तुओं के बारे में सोचिये, जो आपने हाल ही में देखी हैं. इनकी सूची सारणी 10.4 में बनाईए. सारणी 10.4 विराम और गतिशील वस्तुएं. इस सारणी में दो कॉलम दर्शाय गए हैं. पहले कॉलम में विराम में वस्तुओं को दर्शाय गया है जैसे घर, मेज, घड़ी और दूसरे कॉलम में गतिशील वस्तुओं को दर्शाय गया है जैसे एक उरती चुडिया, घड़ में सेकेंड की सूई आपकी सूची में स्कूल का बस्ता, मच्छर, मेज, कुर्सियों पर बैठे व्यक्ति, इधर उधर जाते लोग आदी हो सकते हैं इसके अतरिक्त तितलियां, कुत्ते, गाए, आपका हाथ, छोटा बच्चा, जल में मचली, घर, फैक्टरी, पत्थर, खोड़ा, गेंद, बल्ला, चलती रेल काड़ी, सिलाई मशीन, दीवार घड़ी, घड़ी की सूईयां भी हो सकती हैं आप जितनी लंबी सूची बना सकते हों, बनाएए इन में से कौन गतिशील है और कौन विराम में है आपने यह कैसे सुनिश्चित किया कि कोई वस्तु गती में है अथवा विराम में है आपने यह देखा होगा कि चिडिया कुछ समय पश्चात पहले वाले स्थान पर दिखाई नहीं देती जबकि मेज उसी स्थान पर है इस साधार पर आपने यह सुनिश्चित किया होगा कि कोई वस्तु गती में है अथवा विराम में है आईए हम किसी चीन्टी की गती को ध्यान से देखते हैं क्रिया कलाप छै कोई ऐसा स्थान चुनिए जहां चीटियां हो इस स्थान के निकट कागस की एक बड़ी शीट फैला कर इस पर कुछ चीनी रखे चीटियां इस चीनी की और आकरशित होंगी तथा आप शीग रही इस कागस की शीट पर बहुत सी चीटियों को रेंगते हुए देखेंगे किसी एक चीन्टी के लिए जब वह कागस की शीट पर तुरंत रेंग चुकी हों पैंसिल से उसकी स्थितियों के निकट छोटे छोटे चिन अंकित कीजिए चितर संख्या 10.11 जैसे जैसे ये कागस पर रेंगती जाएं आप इसकी स्थितियों पर चिन अंकित करते जाएए कुछ समय के पश्चाथ कागस की शीट को इधर उधर हिला कर इस पर से चीनी अथवा चीटियां हटा दीजिए उन विभिन बिंदूओं जिने आपने कागस पर अंकित किया था उनको तीरूं द्वारा जोड़कर चीटि की गती की दिशा दर्शाएए वहा हर बिंदू जिसे आपने अंकित किया है कुछ सेकेंडों के समय अंतराल में चीटि ने कहां कहां गती की को दर्शाता है गती किसी वस्तू की स्थिती में किसी प्रकार के परिवर्तन जैसी दिखाई देती है क्या आप ऐसा नहीं मानते क्रिया कला पांच में वस्तू के समों बनाते समय आपने घड़ी, सिलाई की मशीन, अथवा बिजली का पंखा जैसी वस्तू को किस समों में रखा था क्या ये वस्तूएं एक स्थान से दूसरे स्थान तक गती कर रही है? नहीं, क्या आप इनके किसी भाग में कोई गती देखते हैं? पंके की पंक्खुणियां अथवा घड़ी की सुईयां कैसी गती करती है? क्या इनकी गती चीटी या थवा रेल गाड़ी की गती जैसी है? आईए अब हम कुछ प्रकार की गतीयां देखते हैं, जिनमें हमें इन विभिन प्रकार की गतीयों को समझने में सहयता मिलेगी. प्रिष्ट एक सौ तीन दस पॉइंट आठ गती के प्रकार आपने सीधी सड़क पर किसी वाहन की गती, किसी परेड में सिपाहियों के मार्च पास्ट की गती, अथवा किसी गिर्थे पत्थर की गती का प्रेक्षन किया होगा. चित्रसंख्या 10.12 यहाँ पर सरल रेखिये गती के कुछ उधारन दर्शाय गये हैं, जैसे परेड में मार्च पास्ट करते कुछ सिपाहियों को दर्शाय गया है, और सड़क पर लेन में चलती हुई गाड़ियों को दर्शाय गया है. यहाँ किस प्रकार की गती है? सो एम दौड ततियुगिता में धावग भी सरल रेखा के अनुदिश दौड़ते हैं. इस प्रकार की गती को सरल रेखिये गती कहते हैं. क्रिया कलाब साथ एक पत्थर लीजिए, इससे एक धागा बांधिये, तथा अपने हाथ से इसे तेजी से खुमाईए. पत्थर की गती को ध्यान से देखिये. हम देखते हैं कि पत्थर वृत्तिय पत्थ के अनुदिश गती कर रहा है. चित्र संख्या 10.13 वर्तुल गती करती कुछ वस्तुएं. यहां चित्र संख्या A में एक बैल को गोल-गोल घुमते हुए दर्शाया गया है. चित्र B में वायू यंद्र को दर्शाया गया है और चित्र C में एक पंख्य को गोल-गोल घुमते हुए दर्शाया गया है. इस गती में पत्थर की आपके हासे दूरी समान रहती है. इस प्रकार की गती को वर्तुल गती कहते हैं. बिजली के पंखे की पंखुडियों पर अंकित किसी चिन्ह की गती, किसी घडी के सेकेंड की सुई की गती, वर्तुल गती के उधारन हैं, जैसा कि चित्र संख्या 10.13 में दर्शाया गया है बिजली का पंखा अत्वा घडी स्वयम एक स्थान से दूसरे स्थान तक गती नहीं कर रहे हैं, परन्तु पंखे की पंखुडियां घुर्णन करती हैं, तथा ऐसी ही घडी के सुईयां भी करती हैं यदि हम पंखे की पंखुडियों अत्वा घडी की सुयों पर कहीं किसी प्रकार का कोई चिन अंकित कर दें, तो घुणन करते समय भी पंखे अत्वा घडी के केंदर से इस चिन की दूरी समान रहेगी कुछ प्रकारणों में कोई वस्तू एक निश्चित अंतराल के बाद अपनी गती को दोहराती है यहां बूजो यहां निश्चित नहीं कर पा रहा है कि जब हम पत्थर को तेजी से घुमाते हैं, तब हम यहां क्यूं कहते हैं कि पत्थर की हास से दूरी समान रहती है क्या आप बूजो को यह समझने में साहिता कर सकते हैं, याद रखिए पत्थर डूरी से बंधा हुआ है इस प्रकार की गती को आवर्ती गती कहते हैं, डूरी से बंधा हुआ वही पत्थर लीजिए जिसे आपने क्रिया कराप साथ में उप्यो किया था अब डूरी को अपने हाथ में थामिए तथा पत्थर को डूरी से लटकने दीजिए यह एक लोलक है, दूसरे हाथ से पत्थर को एक तरफ खीचिए और फिर स्वातंद्र गती करनी के लिए छोड़ दीजिए लोलक की यह गती आवर्ती गती का एक उधारन है वरिक्ष की शाखाओं का इधर उधर लहराना, जूला जूलते बच्चे की गती, सितार की डूरियों की गती, बशते समय ढोलों अथवा तबलों की जिली की गती यह सभी आवर्ती गती के उधारन हैं, जिनमें वस्तुएं एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी गती को दोहराती हैं, जैसा कि 10.14 में दर्शाया गया है क्या आपने क्रियाकला 5 के एक भाग के रूप में सिलाई की मशीन का प्रेक्षन किया था? आपने ध्यान दिया होगा कि सिलाई मशीन अपनी इसी अवस्तिती पर रहती है जबकि उसका पहिया वर्तुल गती में होता है, इसमें एक सुई भी होती है, जो जब तक पहिया घूनन करता है, तब तक निरंतर उपर नीचे गती करती रहती है, क्या ऐसा नहीं है? यहां सुई आवर्ती गती कर रही है. चित्र ए में एक लड़की को जूला जूलते हुए दर्शाया गया है, बी में एक घड़ी को दर्शाया गया है, सी में एक गिटार को दर्शाया गया है, डी में एक घंटी को दर्शाया गया है, और ई में तबले को दर्शाया गया है. इस अध्याई के अंतरगत हमने बहुत से मापन क्रिया कलाब किये हैं तथा कुछ प्रकार की गतियों के विशे में चर्चा की है हमने देखा कि समय के साथ स्थिती में परिवर्तन को गती कहते हैं स्थिती में हुए इस परिवर्तन को हम दूरी मापन द्वारा ज्याद कर सकते हैं। इस से हमें यहाद जानकारी मिलती है कि कोई वस्तू कितनी धीमी अथवा तीवर गती कर रही है। फर्ष पर घूंगे का रेंगना, तितली का एक पुश्प से दूसरे पुश्प पर मंडराना, नदी का प्रवाहित होना, वायूयान का वायू में उचाईयों पर उड़ना, प्रित्वी के परिताह चंद्रमा द्वारा गती करना, हमारे शरीर में रुधिर का परिसंचरन मापन, गती, आवर्ती गती, सरल रेखिये गती, ऐसाई मातरक, मापन के मातरक सारांश, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए परिवाहन के विभिन साधरों का उप्योग किया जाता है प्राचीन काल में लोग पहर की लंबाई, अंगली की चौड़ाई, एक कदम की दूरी आदी का उप्योग मापन के मातरक की रूप में करते थे इससे उलज़ने होती थी तथा इसी लिए किसी एक समान मापन प्रणाली को विक्सित करने की आविशक्ता उत्पन्न हुई प्रिष्ट 106 अभ्यास, एक, वायू, जल तथा थल पर उप्योग किये जाने वाले परिवान के साधरों में प्रतेक के दो धारन लिखिए दो, यहां कुछ वाक्य दिये गए हैं जिन में रिक्तिस्थान हैं, वहां पर सही शब्द लिखकर उनकी पूर्ती कीजिए ग, एक मीटर में रिक्तिस्थान सेंटी मीटर होते हैं, ख, पांच किलो मीटर में रिक्तिस्थान मीटर होते हैं, ग, जूले पर किसी बच्चे की गती रिक्तिस्थान होती है, ग, किसी सिलाई मशीन की सुई की गती रिक्तिस्थान होती है, ड, किसी साइकिल के पहिय की गती रिक्तिस्थान होती है 3. पग अथवा कदम को प्योग लंबाई के मानक मातरक के रूप में क्यों नहीं किया जाता 4. यहां कुछ मानक मातरक बताए गए हैं इनको लंबाई के बढ़ते परिमाणों में वैवस्थित कीजिए 5. किसी व्यक्ति की लंबाई 1.65 मीटर है इस सेंटिमीटर तथा मिली मीटर में व्यक्त कीजिए 6. राधा के घर तथा उसके स्कूल के बीच की दूरी 3250 मीटर है इस दूरी को किलो मीटर में व्यक्त कीजिए साथ, किसी स्वेटर बुन्ने की सिलाई की लंबाई मापते समय स्केल पर यदि इसके एक सिरे का पाठ्यांक 3.09 cm तथा दूसरे सिरे का पाठ्यांक 33.1 cm है तो सिलाई की लंबाई कितनी है? 8. किसी चलती हुई साइकिल के पहिये तथा चलते हुए छट के पंखे की गतियों में समानताएं तथा आसमानताएं लिखिये 9. आप दूरी मापने के लिए किसी लचीले फीदे का उप्योग क्यों नहीं करते? यदि आप किसी दूरी को लचीले फीदे से मापें, तो अपनी माप को किसी अन्ने को बताने में आपको जो समस्याएं आएंगी, उनमें से कुछ समस्याएं लिखिए. 10. आवर्ती गती के दो उधारण लिखिए. प्रस्तावित परियोजनाएं एवं क्रिया कलाप. एक. अपनी कक्षा के कमरे का मानचित्र खींचिए, उसके फर्ष पर गेंद लुड़काईए. अपने मानचित्र में जहां से गेंद ने लुड़कना आरंब किया था और जहां वहार रुकी थी विबिंदू दर्शाईए. जिस पत के अनुदिश उसने गती की उसे भी दर्शाईए. क्या गेंद किसी सरल रेखा के अनुदिश चली थी? दो, डूरी तता स्केल का उपयोग करके प्रतेक विद्ध्यार्थी से उसके पैर की लंबाई का मापन कराईए. समस्तिक कक्षा के विद्ध्यार्थियों के पैरों की लंबाई की मापराप्ट करके स्तंभ ग्राफ खींचिये. इसी के साथ सोला पाठों की इस पुस्तक का दसवां पार्ट यहां समाप्थ हुआ है.